Sanskrit के परीक्षा में प्रत्येक वर्ष पाँच नंबर का अपने प्रधानाध्यापक के पास आवेदन पत्र लिखने के लिए जरूर पूछता है। और यदि आप लोग सही सही और सही तरीके से लिखते हैं तो एक नंबर भी आपका नहीं कटेगा और आपको पूरा पाँच नंबर मिलेगा। लेकिन गलत तरीके से लिखते हैं, जैसे तैसे लिख देते हैं, तो आपको दो या तीन नंबर दे करके ही छोड़ दिया जाएगा। जिस तरीके से आप लोग हिंदी के परीक्षा में आवेदन पत्र लिखते हैं कि अपने प्रधानाध्यापक के पास दो दिन की छुट्टी के मांग के लिए, पाँच दिन की छुट्टी के मांग के लिए आवेदन पत्र लिखें, सेम टू सेम उसी तरीके से आपको संस्कृत में लिखना होता है। लेकिन संस्कृत में कुछ चेंजिंग होता है, जिसके वजह से यदि आप लोग गलत तरीके से लिखते हैं तो फिर आपका नंबर कट जाएगा। तो चलिए हम आपको सही तरीका बताते हैं कि कैसे हम लोग संस्कृत में सही तरीके से आवेदन पत्र लिखेंगे। तो इस वीडियो को यदि आप लोग पूरा देख लेते हैं तो हम पूरे दावा के साथ कहेंगे कि आप लोगों का पाँच नंबर तो कंफर्म हो जाएगा, यानी कि आवेदन पत्र में एक वर्ड भी गलत नहीं होगा। तो चलिए हम शुरू करते हैं और आपको बताते हैं कि संस्कृत में आवेदन पत्र कैसे लिखते हैं। लेकिन इसके पहले जो भी स्टूडेंट चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए, आपके परीक्षा में किस तरीके से पूछा जाएगा पहले हम आपको यह बताते हैं। तो आपके परीक्षा में सवाल रहेगा कि अपने बड़े भाई की शादी में भाग लेने हेतु तीन दिन के अवकाश के लिए प्रधानाध्यापक को संस्कृत में आवेदन पत्र लिखें। देखिए, विषय चेंज हो सकता है, हो सकता है कि बड़े भाई की शादी की जगह रहे कि हमारे बड़े मामा का तबीयत खराब हो गया है, हम वहां जा रहे हैं, बड़े भाई का तबीयत खराब हो गया है, हम वहां जा रहे हैं, हम पिकनिक मनाने के लिए जा रहे हैं, यानी कि विषय चेंज हो सकता है, लेकिन लिखने का जो तरीका रहेगा सेम टू सेम ऐसे ही रहेगा। तो हम लोग सबसे पहले हिंदी की तरह ही लिखेंगे, बस आपको ध्यान से समझना है। तो चलिए आप लोग ध्यान से समझिएगा, हम आपको बहुत ही आसान भाषा में बताएंगे कि संस्कृत में पत्र आप लोग कैसे लिख सकते हैं। तो जिस तरीके से आप लोग हिंदी में सबसे ऊपर में यहाँ पर लिखते हैं कि सेवा में, तो हम लोग यहाँ संस्कृत में लिखेंगे सेवायाम। सेवा में हम लोग हिंदी में लिखते हैं, संस्कृत में क्या लिखेंगे? सेवायाम, ध्यान रखिएगा। उसके बाद हम लोग क्या लिखते हैं हिंदी में? श्रीमान प्रधानाध्यापक महोदय, और यहाँ पर क्या लिखेंगे? श्रीमंतः प्रधानाचार्य महोदया, श्रीमंतः प्रधानाचार्य महोदया, यानी श्रीमान प्रधानाचार्य महोदय। उसके बाद सभी स्टूडेंट अगले लाइन में अपने अपने स्कूल यानी कि विद्यालय का नाम लिखेंगे। जैसे हम यहाँ पर लिख दिए हैं उच्च विद्यालय गुलजार बाग पटना। सभी स्टूडेंट अपने अपने विद्यालय का नाम लिख देंगे। और उसके बाद निचले लाइन में हम लोग विषय लिखेंगे, जो कि आवेदन पत्र का सबसे मुख्य हिस्सा होता है, क्योंकि विषय से ही पता चलता है कि हम लोग आखिर यह आवेदन पत्र क्यों लिख रहे हैं। तो विषय में हम लोग लिखेंगे कि दिनत्रयम अवकाशार्थम, दिन त्रयम मतलब तीन दिन के लिए, दिन त्रयम मतलब तीन दिन के लिए, अवकाशार्थम मतलब अवकाश के लिए, यानी तीन दिन के अवकाश के लिए हम लोग यह पत्र लिख रहे हैं, तीन दिन के छुट्टी के लिए लिख रहे हैं। उसके बाद हम लोग नीचे यहाँ पर क्या लिखेंगे, महाशय। जिस तरीके से हिंदी में लिखते हैं ना महाशय, तो हम लोग यहाँ पर लिखेंगे महाशय। उसके बाद हम लोग पत्र लिखना शुरू करेंगे। कैसे लिखेंगे आप लोग बस ध्यान से समझते जाइए। सविनयम निवेदनम अस्ति यत्, सविनयम मतलब सविनय, निवेदनम मतलब निवेदन, अस्ति मतलब है और यत मतलब की, यानी सविनय निवेदन है कि मम भ्रातु यानी मेरे भाई का, मम भ्रातु यानी मेरे भाई का विवाह, विवाह स्वः भविष्यति कल होगा। ध्यान रखिएगा, मेरे भाई का विवाह कल होगा। मम भ्रातु विवाह स्वः भविष्यति, मेरे भाई का विवाह कल होगा। अहम अपि, या अहम अपि मतलब क्या होता है, अहम मतलब मैं होता है और अपि मतलब भी होता है। अहम अपि यानी कि मैं भी, बरयात्रायम, ध्यान रखिएगा बरयात्रायम मतलब क्या होता है, बारात होता है। आप लोग बरियाती जाते होंगे ना, तो यहाँ पर बोला जा रहा है कि मैं भी बरयात्रायम मतलब बारात में गमिष्यामि यानी कि मैं भी बारात में जाऊंगा। ठीक है, मेरे बड़े भाई का शादी कल होगा जिसमें मैं भी बारात में जाऊंगा। अतः मह्यम दिनत्रयम, अतः मह्यम दिनत्रयम यानी कि मुझे तीन दिन का, और यहाँ पर डेट मेंशन कर देना है कि 24 तारीख दूसरा महीना 2022 से लेकर के 26 तारीख दूसरा महीना 2022 तक। आप लोग यहाँ पर डेट के जगह पर कोई भी तीन तीन का डेट दे देंगे। जैसे हम लोग यहाँ पर दे देंगे 16, 17, 18 या फिर दे देंगे 21, 22, 23, यानी कि कोई भी आप लोग तीन दिन का डेट यहाँ पर दे दीजिएगा। उसके बाद हम लोग लिखेंगे यावत। यावत मतलब होता है तक, ध्यान रखिएगा, यानी 24/2/2022 से 26/2/2022 तक। तो यहाँ पर यावत लिखेंगे। अवकाश प्रदाय यानी कि इतना तारीख से इतना तारीख तक अवकाश प्रदान करके माम यानी कि आप मुझे अनुगृहंतु भवन्तः अनुगृहित करें। तो बहुत ही आसान भाषा में आप लोग समझ गए होंगे कि जब संस्कृत में पत्र लिखना होता है तो कैसे लिखा जाता है। चलिए एक बार फिर से हम पूरा सिर्फ पढ़ के सुना देते हैं, आप लोग बस ध्यान से समझिएगा। सेवायाम श्रीमंतः प्रधानाचार्य महोदया, उच्च विद्यालय गुलजार बाग पटना। विषय में लिखेंगे कि दिन त्रयम अवकाशार्थम यानी कि तीन दिन के अवकाश के लिए, छुट्टी के लिए। उसके बाद महाशय सविनयम निवेदनम अस्ति यत् मम भ्रातु विवाह स्वः भविष्यति यानी कि सविनय निवेदन है कि मेरे भाई का विवाह कल होगा। अहम अपि मैं भी वरयात्रायम गमिष्यामि, यानी कि मैं भी बारात में जाऊंगा। अतः मह्यम दिनत्रयम, यानी कि मुझे तीन दिन के लिए, और तीन दिन कौन, तो 24 तारीख, 25 तारीख और 26 तारीख, यानी कि तीन दिन के लिए, तो 24 से लेकर के 26 दो 2022 तक, यावत, यावत मतलब तक होता है, अवकाशम प्रदाय माम अनुगृहंतु भवन्तः, यानी कि 24 दो 2022 से 26 दो 2022 तक अवकाश प्रदान करके आप मुझे अनुगृहित करें। और उसके बाद जिस तरीके से हिंदी में नीचे लिखते हैं भवतः आज्ञापालका, और हिंदी में क्या लिखते हैं, आपका आज्ञाकारी छात्र। हिंदी में हम लोग लिखते हैं आपका आज्ञाकारी छात्र, और संस्कृत में लिखेंगे भवतः आज्ञापालकः, जो छात्र हैं वो छात्र लिखेंगे, जो छात्रा हैं वह छात्रा लिखेंगे, ठीक है। उसके बाद अपना नाम लिख देंगे, अपने वर्ग का नाम, यानी कि टेंथ क्लास में पढ़ते हैं तो क्लास टेन लिख देंगे, और उसके बाद अपना अपना रोल नंबर लिख देंगे कि हमारा रोल नंबर क्या है, और इधर बाएं साइड में आप लोग दिनांक दे देंगे, यानी कि किस तिथि को यह आवेदन पत्र आप लोग लिख रहे हैं, यहाँ पर दिनांक जरूर देंगे, क्योंकि दिनांक के बिना आवेदन पत्र अधूरा होता है। तो यहाँ पर बाएं साइड में दिनांक जरूर लिखना है। तो उम्मीद करते हैं कि आप लोग अब आवेदन पत्र लिखना अच्छे तरीके से सीख गए होंगे, समझ गए होंगे। और अब यदि आपके परीक्षा में आएगा तो आप लोग पाँच नंबर पूरा लाएंगे, लाएंगे कि नहीं लाएंगे, जल्दी से आप लोग कमेंट करके बताइए। अब यदि आपके परीक्षा में आएगा तो आप लोग लिख देंगे ना, कोई दिक्कत तो नहीं होगा, क्योंकि बहुत ही आसान तरीके से हम आपको बता दिए हैं। तो चलिए उम्मीद करते हैं कि अब आवेदन पत्र में कोई दिक्कत नहीं होगा, आप लोगों का पाँच नंबर हम कंफर्म समझते हैं। तो चलिए यह वाला वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो जल्दी से आप लोग वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के बीच, अपने ग्रुप्स में भी जल्दी जल्दी से शेयर कर दीजिए, ताकि सारे बच्चे यह पत्र सीख जाएं। और जल्दी से आप लोग इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि आगे भी हम आपको पूरा पूरा हेल्प करते रहें। तो चलिए फटाफट से वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। फिर मिलते हैं हम आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, धन्यवाद।